हेलो एवरीवन, कैसे हो सब लोग? I hope बढ़िया होंगे। तो बस आपको क्या करना है, पेन और पेपर जल्दी से ला लो एंड साथ ही साथ आपको सॉल्व करते रहना है एंड हर एक स्टेप एंड जो भी कॉन्सेप्ट है उसको अच्छे से समझते रहना है, ठीक है। मेन इंपॉर्टेंट है कॉन्सेप्ट समझना, क्योंकि फिजिकल केमिस्ट्री में कॉन्सेप्ट लिमिटेड है एंड आपके जो क्वेश्चन है वो कितने भी बन सकते हैं, तो आपको कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी होनी चाहिए, ठीक है। तो फटाफट से एक बार वीडियो को लाइक कर दो, क्योंकि आपके सपोर्ट की हमें बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि आपके एक लाइक से ही हमें मोटिवेशन आता है कि अच्छा जो हम कर रहे हैं वो आप लोगों को पसंद आ रहा है। तो लाइक कर दो एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लेना सारे बच्चे, क्योंकि ये जो आपकी कमी थी वो हमने पूरी कर दी है। लेक्चर्स तो आपने देख ही लिया होगा, थ्योरी पढ़ ही लिया होगा, बट जो प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है वो यहाँ पे आपको मिलने वाली, ठीक है। सारे बच्चे जल्दी से नोटबुक एंड पेन लेके आ जाओ, हम क्वेश्चंस करने वाले हैं फटाफट से। Let's see. तो आपके सामने पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर वन कब का है? 2023 आपका सिक्स्थ ऑफ अप्रैल शिफ्ट वन का क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन क्या बोलता है, if five moles of B A C L two. इस तरह के जो क्वेश्चंस आते हैं ना कि सपोज इसका इतना मोल इतने मोल से रिएक्ट कर रहा है, फिर इतना मोल बन रहा है, तो इसमें सबसे पहला, सबसे पहला स्टेप क्या है, आपको रिएक्शन लिखनी है, वो भी बैलेंस रिएक्शन लिखनी है। तो रिएक्शन किसके किसके बीच हो रही है, B A C L two and N A three P O four के बीच। तो रिएक्शन लिख लेते हैं, बी ए सी एल टू आपका रिएक्ट कर रहा है N A three P O four से, एंड हमें मिल क्या रहा है, ये भी दे दिया उसने कि हमें मिल रहा है B A three P O four का होल ट्वाइस, ठीक है। आपका ये इंटीजर टाइप क्वेश्चन है, तो इंटीजर टाइप क्वेश्चन आपको करना है। तो अब यहाँ पे बोल रहा है five mole of B A C L two, two mole of N A three P O four के साथ मिक्स हो रहा है, तो हमें B A three P O four मिल रहा है। अब यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे B A three P O four का होल ट्वाइस आपको मिल गया। अभी बचा क्या, सोडियम एंड क्लोरीन है, तो आपको पता है एन ए सी एल तो फॉर्म होना ही है, ये आपको बेसिक आइडिया आ जाना चाहिए। अब क्या करेंगे, हम इसको बैलेंस आउट करेंगे। यहाँ पे एन ए थ्री है, यहाँ पे एन ए थ्री है, मतलब हमें सोडियम तीन चाहिए, तो हमने यहाँ पे थ्री सोडियम्स लिख दिए। अब यहाँ पे क्लोरीन तीन हो गया, यहाँ पे क्लोरीन तीन हो गया, तो ऐसे थोड़ा सा तीन लिखने से हमें समझ में आ गया कि यहाँ काम नहीं बनने वाला। अब हम क्या करेंगे, देखो मैं आपको हर एक स्टेप बताता हूँ कि आखिर सोचना कैसे है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे बी ए थ्री है, अब यहाँ पे आपको जैसे बोलते हैं एन ए थ्री से काम नहीं बना, अब आपको बी ए थ्री पे जाना है। बी ए थ्री यहाँ पे तीन है, यहाँ पे एक है, तो अब आप यहाँ पे थ्री लिखोगे, थ्री एंड यहाँ पे जो क्लोरीन है वो कितना हो गया, थ्री टू ज़ा सिक्स। तो अब यहाँ पे आप सिक्स लिखोगे एंड यहाँ पे एन ए आपका कितना है, छः हो गया, तो यहाँ पे आपको दो लिखना पड़ेगा तभी बैलेंस आउट होगा। एंड यहाँ पे पी ओ फोर भी दो हो गया, बी ए थ्री हो गया आपका, क्लोरीन भी, सारे बैलेंस आउट हो गए। तो अब देखो कितना इजी था इसको बैलेंस आउट करना, तो ये क्वेश्चन बैलेंस आउट हो गया। अब क्या करना है, दूसरा स्टेप क्या होता है, आपको इस तरह के क्वेश्चन में लिमिटिंग रिएजेंट का कॉन्सेप्ट तो आना ही है, तो लिमिटिंग रिएजेंट का कॉन्सेप्ट आपको लगाना है। तो लिमिटिंग रिएजेंट कैसे हम फाइंड करते हैं, सिंपल सा है, जो हमारे पास कॉफिशिएंट है उसको क्या करेंगे हम, जो हमारे पास गिवन मोल है, मोल कितना है, B A C L two के कितने मोल दे रखा है आपको, B A C L two and N A three P O four के B A C L two के फाइव मोल्स दे रखा है एंड आपका जो N A three P O four है इसके टू मोल्स दे रखे हैं। तो हम क्या करेंगे, लिमिटिंग रिएजेंट का कॉन्सेप्ट लगाएंगे। तो लिमिटिंग रिएजेंट सिंपल सा है, ज़्यादा कठिन नहीं है, किसी बच्चों को आता है तो वो बता सकता है इनमें से लिमिटिंग रिएजेंट कौन सा है, कौन सा है लिमिटिंग रिएजेंट, बच्चा पार्टी। देखो जो आपका गिवन मोल है तो इसमें पाँच है, इसमें दो है, डिवाइड बाई क्या करना है, स्टोकियोमेट्रिक कोफिशिएंट, इसका तीन है, इसका दो है, जिसकी वैल्यू कम आएगी, कम आएगी मतलब वो जल्दी खपत हो जाएगा। तो कम किसकी वैल्यू आ रही हमें पता चल गया, इसकी वैल्यू ज़्यादा आएगी, इसकी वैल्यू कम आएगी। तो ये हमारा क्या हो गया, एल आर, लिमिटिंग रिएजेंट। तो इसके हिसाब से ये डिसाइड करेगा कि आगे के जो प्रोडक्ट हैं वो कितना बनेंगे। तो सिंपल सा है, ये पूछ रहा है B A three P O four का होल ट्वाइस कितना फॉर्म होगा, मैक्सिमम नंबर ऑफ मोल्स। तो आप यहाँ पे ये देखो, ये दो मोल हैं तो इसका एक मोल फॉर्म हो रहा है। तो हमारे पास यही तो डिसाइड कर रहा है, यही तो डिसाइडिंग फैक्टर है कि ये कितना बनेगा, ये डिसाइड करेगा कि नहीं भाई हम डिसाइड करेंगे कि B A three P O four का होल ट्वाइस कितना बनेगा। तो ये दो मोल एक मोल देता है तो दो मोल ही है हमारे पास, तो इसका एक मोल बनेगा। तो यहाँ पे आंसर कितना आ जाएगा, जीरो वन मत लिखना क्योंकि वहाँ पे आपको इंटीजर टाइप लिखना है, तो सिर्फ वन लिख देना, ठीक है। क्लियर, आई होप ये वाला क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं।
देखो क्या बोल रहा है, 0.5 gram of an organic compound X है, उसमें 60% कार्बन है, 60% 0.5 gram of an organic compound X with 60% carbon will produce. हमें इस हिसाब से बताना है। मैं आपको बता दूं ये जो क्वेश्चन है 2023 एट्थ अप्रैल शिफ्ट 1 का क्वेश्चन है। एंड आप जैसा कि नोटिस कर पा रहे हैं कि जो फिजिकल केमिस्ट्री है उसमें जो ज़्यादातर क्वेश्चन आते हैं वो इंटीजर टाइप आते हैं। क्यों? क्योंकि वो इंटीजर टाइप क्वेश्चन तो देना ही है, बट जो आपका, अ, इनऑर्गेनिक एंड ऑर्गेनिक है उसमें ज़्यादा, अ, इंटीजर टाइप क्वेश्चन बन नहीं पाते, तो इसलिए फिजिकल केमिस्ट्री उनके लिए बेस्ट होती है इस तरह के क्वेश्चन को देने के लिए, ठीक है। तो अब इस तरह के क्वेश्चन में कॉन्सेप्ट क्या लगाना है, हमें ये देखना है कि नंबर ऑफ जो मोल्स हैं कार्बन के एंड जो CO2 के मोल्स हैं वो सेम होंगे। जो moles of CO2 is equal to moles of carbon, इन दोनों के मोल बराबर होंगे। कोई भी ऑर्गेनिक कंपाउंड है, यदि कंबशन हो रहा है, कंप्लीट कंबशन हो रहा है, तो जितना CO2 के मोल होंगे उतना ही कार्बन के मोल होंगे। तो यही रिलेशन, यही कॉन्सेप्ट लेके हम आगे बढ़ेंगे। देखो 0.5 ग्राम है ऑर्गेनिक कंपाउंड, तो 0.5 ग्राम है, उसमें 60% कार्बन है, तो हम कैसे निकालेंगे कार्बन कितना परसेंटेज हो गया? परसेंटेज कैसे निकालते हैं, 60 डिवाइड बाई 100। तो हमारे पास कार्बन मिल गया, कार्बन का वेट कितना हो जाएगा, आ, आ, इसका कैलकुलेट करो कितना हो जाएगा, यहाँ पे 3 डिवाइड बाई 100, नो 10, 3 डिवाइड बाई 10, ठीक है, आपका 3 डिवाइड बाई 10 होगा, क्योंकि ये, ये हो जाएगा 30, 30 डिवाइड बाई 100। तो ये जो आपको कार्बन का वेट मिल गया वो 0.3, ये क्या है, वेट ऑफ कार्बन। तो हमें वेट मिल गया तो हम मोल इजीली निकाल सकते हैं। क्या मोल कैसे निकालेंगे, weight divide by molar weight. तो कार्बन का मोलर वेट या मॉलिक्यूलर वेट कितना होता है, 12 होता है, ठीक है, सिंपल सी बात है। तो ये मोल्स निकल गए एंड जितना मोल ये है उतना ही मोल आपका क्या होगा, कार्बन डाइऑक्साइड। तो ये कार्बन के मोल है इज इक्वल टू, ये बोल रहा है वेट बताओ, तो हमें वेट तो पता ही नहीं, तो हम वेट लिख देते हैं, weight of CO2 divide by moles हमें बराबर करने, तो वेट डिवाइड बाई आपका मोलिकुलर वेट कितना आ जाएगा फटाफट से बताओ। ये इधर जाएगा तो zero point three into forty four divide by twelve, ये हो जाएगा weight of C O two. तो बस यही है आपका आंसर। तो चार तीन बारह, चार तीन बारह, एक तेरह डिवाइड बाई ट्वेल्व, तो बारह एक कम बारह, बारह एक, बारह एक कम बारह, बारह एक कम बारह, वन पॉइंट वन। लेकिन यहाँ पे क्या बोल रहा है, ten to the power minus one में लिखो, तो इसका जो आंसर आएगा, आंसर क्या आएगा, जो आपका आंसर आएगा वो आएगा इलेवन। बहुत सारे बच्चे यहाँ पे, मैं एक बार फिर से आप लोगों को सचेत कर दूँ कि यहाँ पे बहुत सारे बच्चे गलती करते हैं कि ये वन पॉइंट वन आया जल्दी से लिख के निकल गए। देखो यहाँ पे पूछा क्या है, ten to the power minus one के टर्म में लिखना है। मैं आपको बता दूं, मेरा एक दोस्त ऐसा था, उसने बोला कि मेरे ऐसे दस पंद्रह मार्क्स घट गए because of this type of questions. ठीक है, तो आपको ये गलती नहीं करनी। चलो फटाफट से नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। आई होप आप लोगों को समझ आ रहे होंगे क्वेश्चन, समझ आ रहे हैं तो फटाफट से लाइक करते जाओ भाई, लाइक करते जाओ एंड शेयर कर दो दोस्तों के साथ। दोस्तों को भी शेयर करना बहुत ज़रूरी है, शेयरिंग इज़ केयरिंग जिसे बोलते हैं ना। आप शेयर करोगे तो आपके जो दोस्त हैं वो भी देखेंगे, वो भी नई चीज़ें सीख लेंगे एंड वो भी अच्छा परफॉर्म करेंगे। ठीक है, अच्छे मार्क्स लाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following have same number of significant figure. मैं आपको बता दूं, वैसे तो मेंस के सिलेबस से जो सिग्निफिकेंट फिगर है वो हटा दिया गया, बट प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है तो कर लेते हैं, मे बी एडवांस के लिए फ़ायदा हो जाए। बट ठीक है, बहुत ही ईजी सिग्निफिकेंट फिगर तो है ही क्या। इसमें बताओ same number of significant इस फिगर किसमें, इसमें कितने सिग्निफिकेंट फिगर है, जल्दी जल्दी बता, चैट करते जाना है जल्दी जल्दी। इसमें कितने हैं, तीन हैं। इसमें कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच हैं। इसमें कितने हैं, तीन हैं, और इसमें भी तीन हैं। तो सेम नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट किस फिगर किसमें है, A C and D, A C and D आपका करेक्ट आंसर हो गया। कितना इजी क्वेश्चन था, कितना जल्दी क्वेश्चन हो जाता है। यदि मान लो कोई बच्चा twenty twenty three eighth of April shift two में बैठा था, वो इजी शिफ्ट की कैटेगरी में आएगी, मैं आपको बता दूं, क्योंकि इतना इजी क्वेश्चन आया था। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। ये वाला क्वेश्चन कौन बच्चा करेगा जल्दी से फटाफट से, ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का क्वेश्चन है, tenth of April shift one का क्वेश्चन है। Let us see, फटाफट से। देखो क्या बोला है, सिर्फ आपको मोल्स निकालने, मोल्स निकालने। तो आपको ये वॉल्यूम दे रखा है, एस टी पी दे रखा है। मैं आपको बता दूं एस टी पी पे यहाँ पे कॉन्सेप्ट क्या है, एस टी पी पे भैया कोई सी भी गैस है ना, उसका यदि मान लो एक मोल है, एक मोल है हमारे पास, तो उसका वॉल्यूम कितना होगा, 22.4 लीटर, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। तो क्या बोला है, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स बताना है एंड मोल्स बताने हैं। सिंपल सी बात है, यदि मोल्स हमें पता चल गए तो मॉलिक्यूल निकाल लेंगे, मॉलिक्यूल पता चल गए तो हम मोल्स निकालेंगे। बट यहाँ पे एक चीज़ आप ध्यान दे सकते हो कि ये जो वॉल्यूम दे रखा है 22 से तो कम, लगभग लगभग 0.1 के समथिंग है, ठीक है, 0.1 इसका है। यदि आप डिवाइड करोगे तो ये वाली चीज़ देखो, यहाँ पे क्या है, 1 मोल कितना होता है, six point zero two two into ten to the power twenty three. तो ये तो 1 मोल से कम ही है ना। तो ये देखो, ये वाला ऑप्शन तो पहले ही आप एलिमिनेट कर सकते हो, क्योंकि ये 1 मोल से ज़्यादा वैल्यू दे रखा है एंड ये मैच भी नहीं कर रहा है, ये मैच भी नहीं कर रहा है। एंड, uh, अब क्या करना है, सिंपल सा एक ऑप्शन एलिमिनेट हो गया। अब आप देखो ये मोल्स कितने आ रहे हैं, तो मोल्स कितने आ रहे हैं ये यदि आपने पता कर लिया तो आप इस क्वेश्चन को बहुत ही इजी तरीके से कर पाओगे। तो यहाँ पे लीटर दे रखा है एंड तो आपको मोल्स कैसे निकालोगे आप, इधर two eight three seven five and आपको डिवाइड कर देना है 22 4। मतलब अभी पॉइंट बाद में देखेंगे, पॉइंट का अभी ज़्यादा, अ, लोचा नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ हमें क्या करना है, डिवाइड करना है। तो 1, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, 2 2 4, 13 में 4 गए वो 9 एंड 8 में 3 गए 5। तो अब आप देख सकते हो ये 1 वैल्यू आ गई। तो यहाँ पे ये दो वैल्यू जो है ना, वैसे इसको आप निगलेक्ट कर सकते हो, वैसे आप इनको निगलेक्ट कर सकते हो, बट लेट्स सी, देखते हैं क्या आता है, देखते हैं क्या आता है। तो 1 आता है। अब मैं आपको सारा कर रहा हूँ, ऐसा नहीं कि आप ऐसा बोलो कि सर आपने स्किप कर दिया। मैं हर एक स्टेप बता रहा हूँ जिससे कि आपको ऐसा ना लगे कि कोई कठिन। देखो कितना इजी क्वेश्चन ये हो गया। अब ये कितनी, दो बार जाएगा, दो बार जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा, अ, वैसे अब समझ आ गया क्या? यहाँ पे आपका जो करेक्ट आंसर होना चाहिए वो क्या है? अभी तो आ, वैसे आपको दिख जाना चाहिए था, क्योंकि ये जो मोल्स हैं ये तो हमने पहले ही निगलेक्ट कर दिया, ये वाला ऑप्शन आपका पहले ही गायब हो गया। अब आपके पास ये दो ऑप्शन तो होने नहीं वाले, क्योंकि ये मोल्स 0.125 के समथिंग आएगा, ठीक है। तो करेक्ट ऑप्शन आपका ये दिख जाना चाहिए फोर्थ वाला, ठीक है।